हालो स्टूडेंट्स मैं डॉक्टर समंध किची आप लोगों के कॉडिनिशन केमिस्ट्री का सी अफ्टी का जो पोर्शन है वो चल रहा है इसके अंदर हम यहां तक कर चुकी है कि जो एनर्जी होती है स्प्लेटिंग के बाद वो सबसे जादा एसपी मतलब स्क्वायर प्लेनर कॉमिस से निकलती है फिर टेटरागोनल की फिर ओक्टराहेडल की फिर टेटराहेडल की अब इसके बाद अगर हम यह स्प्लेटिंग देख रहे हैं तो हमारे लिए ज़रूरी है कि इन और्बिटल्स में बरने का जो इलेक्टरोंस बरने का जो रूल है वो किस तरीक की का होगा वो हम आज की सेशिन में जाने है तो यहां जो आज की heading है वो है filling of electrons filling of electrons के अंदर first हम देखेंगे tetrahedler में फिर हम देखेंगे octahedler में यहां पर एक बात बहुत important है कि अगर हम telahedler की बात करें तो उसके अंदर कभी भी पेरिंग एनर्जी कम नहीं होगी इस बात का मतलब यह है कि अगर मैंने और्बिटल को कुछ इस तरीके से स्प्लिट किया था यहां दो आ गए थे और यहां तीन आ गए थे और अगर हम इलेक्ट्रोन यहां रखें दूसरा इलेक्ट्रोन यहां रखें तो तीसरा इलेक्ट्रोन यहां होने के लिए अगर ऐसे कंडिशन होती है हम जनरली हून्स रू ही नहीं है और एनर्जी इतनी कम है कि एलेक्ट्रोन खुद बाखुद तीसरा यहां और चौता यहां आ जाए ऐसी कंडिशन केवल उसी कंडिशन में होगी जब डेलिटा टी की जो स्प्लिटिंग है उसकी एनर्जी तो होज़ादा और पेरिंग एनर्जी हो कम अब हम वही कं इसके अंदर हमारी एनर्जी कम आ रही है पर अगर हम यह कंडिशन फॉलो कर रहे हैं और अगर यहां पेरिंग एनर्जी कम आए लेकिन ऐसा होता ही नहीं है क्योंकि आपने इस डायग्राम में देखा होगा कि इसकी हमने जो लेवल बनाए है स्प्लिटिंग जो लेवल बन लेकिन इस कंडिशन में क्या है आपको दिख रहा होगा कि जो इलेक्ट्रॉन है वो उपर जाएगा तो उसको एनर्जी कम लगाने पड़ेगी बजाए इसके कि वो यहां आके पेर हो जाए अच्छा आप आप सोच रहे होंगे कि यहां आने पर पेरिंग एनर्जी क्यों ज करना पड़ता है इस वजह से पेरिंग एनर्जी जो होती है बहुत जादा होती है इसलिए ही टेक्ट्रा हैडल कॉंप्लेक्सेज में हमेशा पेरिंग एनर्जी जादा होगी और्बिटर ऑल्वेज ऑल्वेज हुन्स रूल को ही फॉलो करेंगे उसके अंदर जो यह दूसर थी यहां सेकिंब सेडन इसी और्भिटर में हैगा तर्द एलेक्ट्रोन है तो वह यहां ऊपर चला गय क्वला विसको यहां है कि कि अगर मैं ऐसे कहूं ये और ये तो एक, दो, तीन, चार, पांच, ये पांच एलेक्ट्रोन तक आप देखिए, अगर मैंने इसको कहा EG2 और इसको कहा T2 और ये 3, तो मतलब ये कंडिशन ये वाली जो 5 तक ये मतलब सब हाफ फिल्ड बन गए और ये कंडिशन आ गई क्योंकि ये नीचे है, यहां आगया, 7th electron भी यहीं आएगा, 8th electron फिर यहां जाने लग जाएगा, 8th यहां जाएगा, 9th यहां जाएगा, 10th यहां जाएगा, इसको पढ़ने का तरीका क्या है, EG4, 2T4, EG4, T25, EG4, T26, तो इस तरीके से इन electrons को हम भरेंगे जब बात कर रह हैं हम tetrahedral complexes की, आप जब भी कोई complex देखेंगे, उसके अंदर आपका central metal iron दिया हुआ होगा, central metal iron की oxidation state निकाल के हम यह देखेंगे, कि उसके अंदर कितने number of electrons present हैं, उन present electrons को हम कुछ इस तरीके से भरेंगे, इनके भरने के बाद, जो भी यहां पर कक्षक खाली रह जाएंगे orbitals खाली रह जाएंगे, उनके अंदर ligands के electrons आते हैं, अब हम बात करें, यह यह जो पूरा structure है, यह है CFT का, इससे पहले जो हम BBT और Vesper theory में करते थे, वहां हम खाली overlapping दिखाते थे, metal और ligands के orbitals के बीच में, पर यहां पर हमें electron को अलग भरने का तरीका दिखाना पड़ता है, इन octahedral complexes में क्या होगा, यहां आपके दोनों रूस लगेंगे, pairing energy कम भी हो सकती है, pairing energy जादा भी हो सकती है, जो काम जादा है, वो हम कभी नहीं करते हैं, हम वही काम करते हैं, जहां हमारे को energy कम लगानी पड़ रही है, अगर pairing energy जादा है, तो इसका मतलब कि वो octahedral splitting में रह जाएगा, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, ऐसे जाएगा, फिर साथवा, आटवा, नवा, दसवा, ऐसे ही electron जाएंगे, अब इसको भी हम देख लेते हैं, यह कुछ किस तरीके से होगा, यह कुछ इस तरीके से होगा, अगर condition है, pairing energy कम, तो मैंने आपको बताया, अग बतलब electron pair होँगे, अब आप देखें, पहला electron जा रहा है, T2G, 1 में जा रहा है, दूसरा जा रहा है, T2G, 2 में ही जा रहा है, तो T2G, 3 हो गया, चौथा आ रहा है, तो T2G, 4 है, यहां आप देखें, EG, 0, EG, 0, EG, 0, EG, 0, मतलब कि EG हर condition में 0 रहेगा मानने कि उपर वाला orbital हमारा 0 है पांचवा इलेक्टर आया तो T2G 5 हो गया यह 0 हो गया मतलब कि हमारे जो यह orbitals होते हैं यह कुछ इस तरीके के हैं यह दो आर्बिटर एक, दो, तीन अब मैंने एक इलेक्टर भरा, मैंने दो इलेक्टर भरा, मैंने तीन भरा, मैंने चौथा भरा, मैंने पांचवा भरा और मैंने छटा भरा यह condition कब, यह देखें आप, यह orbitals खाली हैं जबकि हम जानते हैं कि according to हूंस यह हम कभी भी नहीं कर सकते हैं क्योंकि हूंस रूल के according हमें पहले सारे available orbitals को भरना होता है पर क्योंकि यहां pairing energy बहुत कम लग रही है, तो इलेक्टरन कुछ इस तरीके से ही भरे जाएंगे अब आप देखें यहां जो पांचवा इलेक्टरन आया है तो EG5 और 2TG5 और EG0 है मतलब कि EG में कोई भी इलेक्टरन नहीं गया, यह देखें हमने सारे भर दिये 2TG6 हो गया, 2TG6 हो गया और EG0 मतलब 6 के 6 इलेक्टरन नीचे आ गए, ऐसा सिर्फ उसी कंडिशन में हो सकता है जब यहां लगने वाली एनरजी बहुत ही कम हो इसके बाद हमारा EG1 स्टार्ट होगा, EG2 स्टार्ट होगा, EG3 और लास की कंडिशन है, 2TG6, EG4 मतलब सारे के सारे 10 इलेक्टरन भरे जा चुके हैं अब आप देखें, यह कंडिशन कब है, जब पेरिंग एनरजी बहुत कम लगानी पड़ रही है दूसरी कंडिशन में अगर पेरिंग एनरजी जादा लगानी पड़ रही है वो बिल्कुल वैसी ही है, जैसे कि टेट्रा हेडल में होती है पेरिंग एनरजी अगर आपको ज़्यादा लगानी पड़ रही है तो आप जो स्प्लिटिंग होने के बाद डेल नॉट जो एनरजी निकलती है आप उसको फॉलो करेंगे और यहाँ पूरे के पूरे हुंस प्रिंसिपल फॉलो होंगे और इस कंडिशन में इलेक्टोन बिल्कुल वैसे ही भरा जाएगा जैसे कि नॉमली डी जनरेट लेवल पर जो प्रेजेंट होते हैं यह जो प्रेजेंट है इसमें मेरे भरने का तरीका एक दो तीन चार r 00 फिर मैं। च्यक शे ल आट नो 10 ऐसे ही हम यहां बरेंगे पहले इस वाले कंडिशन में भी हम ऐसे ही भरेंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, इसको आप देख लिजिए, पहला इलेक्ट्रोन आया है, टी टू जी वन, टी टू जी टू, दूसरे इलेक्ट्रोन टू, तीसरे इलेक्ट्रोन त्री, चौता जैसे ही इलेक्ट्रोन आएगा, तो यह त्री ही है, और eg1 में चला गया है जबकि आप यहां देखिये यहां के इसको 4 कर दिया था और eg0 था 5 उलेक्टोन आया 2tg3 emotional ed2 हो गया मतलब 15 उलेक्टोन हमने ऐसे भाल दिये छटाश हो और 6 ऐलेक्टोन आया 2tg4 final bel입니다 qa 2tg3 is cal ऊप-larand इसी तरीक से नववा और दसवा लास वाला इलेक्ट्रोन मतलब कि अगर हम बात करें कोई भी अगर मेटल आयन ऐसा है जिसका की D10 configuration हो उस condition में चाहे higher spin complex बने चाहे lower spin complex बने तोनों ही condition में उनका electronic configuration एकदम सेम है 2TG6EG4, 2TG6EG4 यह आप बार में देखेंगे, अभी हम असा topic है वो type of complexes का है मतलब कि अगर हमने complexes को spin free बोला, spin paired बोला, यह जो condition आई थी, यह आई थी according to CFT, outer orbital और inner orbital जो बोले जा रहे थे, वो बोले जा रहे थे according to VBT, मतलब VBT में क्या बोला जाता था, outer orbital, inner orbital, जब D orbital, outer के participate करते थे in overlapping में, तो उन्हें बोलते थे outer orbital और अगर D orbitals, अंदर के participate करते थे in overlapping में, तो उन्हें बोला जाता था inner orbitals, उसके बाद, spin free से ही एक word आया, weak field, spin paired से एक word आया, strong field, और weak field है, तो high spin होगा, अगर strong field है, तो low spin होगा, यह सारे के सारे word है, CFT के, इसको हम कुछ इस तरीके से समझते हैं, अगर आपने D orbital लिए है, और अगर यह orbitals हैं, इस condition में आप क्या करेंगे, कि अगर आपको एक electron यहां भर रहे हैं, एक electron यहां, फिर यहां, तीसरा, चौथा, पांचवा, अब आप अगर गौर से देखेंगे, तो आपको दिख रहा होगा, कि यह सारे के सारे जो और electrons भरे हैं मैंने, इस condition में इनका spin बहुत high आएग और यह सब के सब weak field की condition में हो सकते हैं, माने कि अगर ligand की field इतनी weak है, तो ligand इनको आसानी से उपर जाने देगा, इस condition में क्या है, कि spin high spin है, high spin का basically मतलब होता है कि अगर मैंने इनका magnetic moment निकालूंगी, तो इनका ज़्यादा आएगा, आपको दिखी रहा है, अगर 5 electron number of unpaired electron 5 है, तो उस condition में ज्यादा ही आपका magnetic moment आएगा, जबकी